हेलो दोस्तों आपका स्वागते और आज की देखनेयों शुरू करते हैं उससे वेले माफ़ी चाहूंगा दोस्तों आज हमारा तीसरा वीडियो है थोड़ा सा लेट आ रहा है क्योंकि हमने रेडमी की नोट 9 की अंबॉक्सिंग किया था एकदम से आपको सर्प्राइज दे दिया और अगर आपको नहीं देखा है जरू सजा के देखना साथ में दोस्तों हमने बहुत ही इंपॉर्टन वीडियो बना है प्राइवेसी इशू पर हमने सिर्फ एक पर्टिकुलर ब्रैंड को टार 60% से ज़ादा लोगों ने कहा चलेगा हमें कोई फर्क नहीं पड़ता अगर प्राइज अच्छी है तो उसके बाद बाकी के 21% लोगों ने कहा नहीं नहीं इतना आई पर कि क्या फाइदा हुआ और फिर बहुत सारे लोगों ने यहीं भी कहा not interested तो यह आप लोगों का suggestion था Anyways दोस्तो गरमा गरम टेक निउस आज भी लेकिया क्या हो लाइक करते रहना और फड़ावट से आज की रेक निउस शुरू करते हैं तो मेले कबर के बात करेंगे शुरुआत करते हैं इंडिया के नए non privacy data regulations से जी हाँ आपको तो पता ही है दोस्तो इंडिया में जो भी companies काम कर रहे हैं चाहिए वो Chinese हो, non Chinese हो और जिनके पास हमारा data है जो private data है वो government के according उनको local ही store करना है और वो लोग follow भी कर रहे हैं कुछ नहीं कर रही है तो उन पर लफडा भी चल रहा है लेकिन फिर भी ये हमारे देश में कानूने क्योंकि privacy से regarding हमारे देश में ये बहुत ही private data भी उठाया है तो उनको तो पहले register करना पड़ेगा और दूसरी चीज़ उनको government को सारी information देनी पड़ेगी चाहे वो data का क्या करते हैं कहां use करते हैं क्यों उठाते हैं हर एक चीज़ उनको बतानी पड़ेगी ये चीज़ मुझे सुनके काफी अच्छी लगी है कि private data की अलावा भी non private data की भी माइने होते हैं और government उस पर अभी ध्यान देरी हमारा देश बहुत बढ़ा है दोस्तो और इसका मतलब यह नहीं कि जो आये काम करें और हमारे data ओडा कर लेके जाए जो 59 Chinese है बैन हुए ना तो हमें अकल आया हमें समझ नहीं आए कि हाँ ये सिंध होता है और फिर हमने जब उस पर और प्रेशर डाला तो काफी सारे चीज़ें बाहर निकल कर आईए उसी से रिगारी जो मैंने वीडियो बनाया हो जरूर से जागे देखना क्योंकि मैंने एक particular brand को target नहीं किया मैंने सारी brand को एक साथ उठाया detail में practical आपको समझाया कि exactly क्या है औ brand तक भी मैंने बात किया उनको phone लगा के बोला ये मैं करता हो दोस्तों अगर मैं कोई चीज़ उठा लेता हो तो फिर उसका पीछा नहीं चोड़ता हो ये मेरी आदत है वो वीडियो ज़रू से जागे देखना और ये अगर लागू होता है तो और भी जाता मज़ा आएगा तो यहाँ पर दोस्तों वीवो की तरफ से खबर आ रही है अच्छा लगा जब मैंने वो वीडियो बनाया था उसमें वीवो का कोई सीन नहीं था खेर दोस्तों वीवो X50 और X50 प्रो इंडिया में इसी महीने लाँच होने वाले है और flip card पर दोस्तों उसका teaser भी निकल कर आ तो आपको पता है ज्यादा ही होती है देखे दोस्तों क्या price होती है कब launch होता है यह तो हमें पता चलेगा लेकिन मेरी जो unboxing आईगी उसमें एक छोटा सा surprise भी होगा आपके लिए उसको बिल्कुल भी miss मत करना तो क्या हम अब दोस्तों LG की तरफ से खबर आ रही है YES non Chinese company सोच और उसके उपर तक जाएंगे अभी दोस्तों LG का K31 Google Play Console पर लिस्ट हो गया जिया देखिए अच्छा लगए कि LG का नया फोन आ रहा है लेकिन गौर से देखने के बाद ऐसा पता चला कि इसमें तो Helio P22 वाला प्रोसेसर है दो साल हो गया बस करो अब इसका पीचा छोड़ दो प्रोसेसर का वो खुद पना मांग रहा है कि मेरा पीचा छोड़ो कुछ और करो और LG अभी वहाँ पर अटका हुआ है तो बहुत दिन से नहीं दिया था मैंने आज दे रहता हूँ एड़ रुक र इंफोर्मेशन तो मिल ही रही थी फोर्टोस भारा है थोड़े बहुत की स्पेक्स भारा है अभी दोस्तों के पूरे स्पेक्स यहां पर बाहर निकल कर आ गए जिया ऐसा को प्रेजेंटेशन था उस पर से किसी ने यह उठाया होगा लेकिन जो फोन इसमें देख रहा है द पीछे क्वाट केमरा होगा 48 मेगापिसल प्राइमरी ओएस यह सब मिलेगा 8 मेगापिसल का अल्टरावाइट 5 का देप्थ 2 का मैक्रो 328 की डूल सेलफी होने वाली है 4115 एमेज के आपको यहां पर बैटरी देखने को मिलेगी 30 वाट का फास्ट चारजिंग होगा स्नापेक को तब ही हमें सारी जानकरी मिल जाएगी तो यहां पर आप सभी लोगों के लिए बहुत इंटरेस्टिंग ख़बर लेके आगया दोस्तों एक बहुत ही कमाल का क्लासिक गेम दोस्तों आपको एंड्रॉइड और आयोस में देखने को मिलने वाला है अभी पब जी कॉल अफ सिक्स की में भात कर रहा हूँ और वही क्लासिक गेम क्रेश बैंडिकूट अंडर यह एंडरॉइड और आयोस में आ रहा है दोस्तों जो मेरे गाल से एक बहुत ही बड़ा अनॉंसमेंट है और जो गेमर से और जो इस गेम के फैन है उनके लिए बहुत ही अच्छी ख़बर तो यहाँ पर दोस्तों गूगल की तरफ से बहुत ही इंटरस्टिंग ख़बर आ रही है और आपको तो पता ही है दोस्तों गूगल ने जब सिर्फ ने प्रोजेक्ट ट्रेबल को अनॉंस क्या किया तब से उन्होंने सारी OEMs जो भी कमपनी से उनको फोर्स किया लोगों के स्मार्टफोन पर लेटिस्ट अंडरोइड अपडेट कि ली और अभी आज कर er बहुत सारे फ़स जो मार्केट में मिल हूँ उन पर लेटिस्ट अंडरोइट टेन और Android 11 में भी हमें इससे ज़्यादा success rate डेखने को मिल सकती है लेकिन अगर iOS की बात करें तो iOS का record नहीं तोड़ा है iOS 13 दोस्तों आते ही एक महिने में 50% का mark complete कर जा था मतब जितने में devices से उसमें से 50% एक महिने में iOS 13 चड़ गया था पहले तो realme c11 in the house yes मेरे पास सामने पढ़ा टेस्टिंग चल रही है ठीक है रेडिमी 9 की जो अन्बोक्सिंग वो आपको कल मिलीगी रेडिमी note 9 का हमने कर दिया आप जाके देख लेना रेडिमी 9 कल आएगा वह global unit है और अभी बात करते हैं realme के दोस्तों तो realme का 120 वोट वाला fast charging technology जो है जिसको realme super dart बोलता है यह technology दोस्तों यह fast charging technology है अभी आएगी और बहुत सारे realme की phones में आपको देखने को मिलने वाली है मतलब बहुत ही बड़ी बात है दोस्तों realme इस technology को बहुत ही जल्दी achieved कर सकता है शायद सबसे बले क्या बता realme ऐसी company हो जो 120 वोट charging technology लेकि आजए हाला कि यह इशन अगरवाल ने इस पर tweet किया था सबसे पहले उनको किसी source से पता चला और screenshot वगरा भी सामने निकल कर आ गई है ऐसे अभी हमें आप और realme की phones में अलड़ी मिल रहा है 65 वोट फार्स चार्जिंग लेकिन अभी दोस्तों यह 120 वोट आता है कि 2019 में दोस्तों टिक टॉक ने लगबख से 49 मिलियन वीडियोस निकाला है उनके प्लैटफॉर्म से मतलब वो जो वोईलेंस निविटी और जो भी है उन टाइफ की कैटिगरी के लगबख 49 मिलियन वीडियोस हो जाते है लगबख पांच करोड के असपास ऐसा बताया जाने है दोस्तों कि उनकी जो हेट निविटी जो कैटिगरी है ना उसका ये एक पसंड भी नहीं है सोचो कितने सारे वीडियोस वहाँ पर होगे उसमें से पांच करोड वीडियोस उन्होंने निकाले जो उनको लग रहा था कि कुछ ज्यादा ही वॉयलेंट है मतब सोचो टिक टॉक का क्या हाल होता था दोस्तों अगर ये नहीं निकालते और अच्छा हुआ इंडिया से चला गया आप सोचो और भी कितने वीडियोस इस पर आके क्या-क्या नहीं करते थे अच्छी वाद है कि यूटूब की पॉलिसी बहुत ही अलग है जो टिक टॉक जैसा नहीं है खेर ये तो उसको बोलने के बाद समझने आया इतना बाकी तो आप मुझे पता नहीं ये टिक टॉक का क्या हाल होगा वैसे तो भी है नहीं खुशिया मना हो लेकिन जालदा देखे जाने वाला फोटोग्राफ कौन सा आपको बताए विंड़ोस XP का वो चयो ट्लासिक वालिपे पर ना जां चालू करते तो तंडंग्डंग आवा जाती है हा उसका दू क्लासिक वाल्पेरिजिसको मुलते ब्लिस वो सबसे ज्यादा देखे जाने बाल टॉ यस